तो जो हम Exercise करते हैं उससे वो जब क्या करो, बढ़िया क्वांटिटी में खाओ, हैवी भी ना खाना ज़्यादा, बढ़िया क्वांटिटी में खाओ। Diet में प्रोटीन और फैट्स, चीज़ को बिल्कुल सिंपल रखता हूँ। अगर आपको मसल बिल्ड करने हैं, लड़का हो चाहे लड़की हो, अगर आपको सिंपल मसल बिल्ड करने हैं, आपकी उम्र है सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस साल की, इस उम्र में टेस्टोस्टेरोन जो नेचुरली है वो बहुत हाई लेवल पे होता है, बहुत बढ़िया लेवल पे होता है, ठीक है। टेस्टोस्टेरोन हाई होने का मतलब क्या है, आपकी ग्रोथ, आपकी जो वर्कआउट से Muscles के जो Tissues ब्रेकडाउन होते हैं उसकी रिकवरी, कोई भी एक्टिविटी करते हो आप थकावट वाली, उससे रिकवरी फास्ट होती है। Nutrition जो आप लेते हो, जो आपकी Diet है, जो, जो भी आप खाना खाते हो उस उम्र में, वो बहुत अच्छे तरह से एब्जॉर्ब करते हैं आपके जो रिसेप्टर्स हैं ना शरीर के। तो उस उम्र में कोई भी चीज़ खाओगे बहुत अच्छे तरीके से लगती है, ठीक है। अब बात ये कह रहा था मैं कि अगर आपका गोल मसल बिल्ड करना है तो चीज़ों को बिल्कुल सिंपल रखो। मसल बिल्ड करना, वेट, वेट लॉस करना, फैट लॉस करना, ये इन चीज़ों की डेफिनेशन बिल्कुल सिंपल है, कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। कॉम्प्लिकेटेड है इसको कंसिस्टेंसी के साथ करना, डिसिप्लिन के साथ करना, डेडिकेशन के साथ करते रहना। दस दिन कोई भी वर्कआउट कर लेगा, दस साल से जो वर्कआउट कर रहा है ना, उसकी बॉडी, उसका माइंडसेट, उसका इमोशंस पे, अपने इमोशंस पे कंट्रोल, उसका lifestyle बहुत अच्छा होगा। क्योंकि हम अगर अपने शरीर पे जो मेहनत करते हैं ना, वो यहाँ पे असर करती है, दिमाग पे। आपकी जो मेंटल स्टेट है ना, जो आपकी मेंटल पावर है, वो बहुत बढ़ जाती है। आप एक तो शांत हो जाते हो, कामनेस आ जाती है आपके शरीर में, ठीक है। और तो मैं ये कह रहा था कि वर्कआउट करने के बहुत अनगिनत फ़ायदे हैं, मैं बता भी नहीं सकता, इतने हैं, लिस्ट ही ना रुकेगी, इतने फ़ायदे हैं। अगर आपको मसल बिल्ड करने हैं, सिंपल सा Diet में प्रोटीन और फैट्स, इनका इंटेक हाई रखो। गुड फैट्स, गुड फैट्स खाओ, अंडे हो गए, नॉन वेज खाते हो चिकन खाओ, पनीर खाओ, ठीक है। बहुत बहुत सारे वो है ऑप्शंस हमारे पास नॉन वेज में। फैट्स में आ गए देसी घी हो गया, पनीर हो गया अपना, कैशूज़ हो गए, वॉलनट्स हो गया, ऑलिव ऑयल हो गया, ये चीज़ यूज़ करो गुड फैट्स के लिए। कार्बोहाइड्रेट जैसे अपनी रोटी हो गई, चावल हो गए, आलू हो गए, इनको मिनिमम रखो, कम रखो, ठीक है। प्रोटीन और फैट पे ज़्यादा ध्यान दो, क्योंकि वो ही है जो है असली में, जो चाहिए ना शरीर में, वो वो ही है। फैट जो है ना, जो गुड फैट है, अगर आपको पता हो, जो बच्चे का न्यू बेबी बोर्न जो होता है, उसका जो पहला महीना होता है, उसके दिमाग की ग्रोथ उसी में होती है जब वो अपनी माँ का दूध पीता है। और जो माँ का दूध होता है उसमें हाई कोलेस्ट्रॉल होता है, और वो Bad Cholesterol नहीं है, वो Good Cholesterol होता है। दो तरह के कोलेस्ट्रॉल होते हैं, वो Good Cholesterol है जिसकी वजह से उसके, उसका जो माइंड है वो ग्रो करता है, वो बिल्डअप होता है, उसके Tissues बिल्डअप होते हैं, ठीक है। तो फैट की जो ज़रूरत है हमारे शरीर को वो बहुत ही ज़्यादा है। गुड फैट्स की बात कर रहा हूँ, बाहर का, बाहर का फॉर एग्जांपल जो तो तेल बार बार यूज़ होता है वो सही नहीं है हमारे लिए। घी बहुत बढ़िया हमारे लिए, दिमाग के लिए घी बहुत बढ़िया चीज़ है। घी खाया करो, घी को अवॉइड मत किया करो, बढ़िया क्वांटिटी में खाओ, हैवी भी ना खाना ज़्यादा, बढ़िया क्वांटिटी में खाओ अकॉर्डिंग टू योर गोल, कि आपका गोल क्या है उसके हिसाब से खाओ, फैट भी और प्रोटीन भी और कार्बोहाइड्रेट्स भी। तो ये Diet की बात होगी। प्रोटीन का फैट, प्रोटीन और फैट का इंटेक हाई रखोगे अपनी Nutrition में तो आपके Muscles की ग्रोथ बहुत अच्छे तरीके से होगी। जल्दी कुछ भी नहीं होगा, बस बहुत अच्छे तरीके से होगी, जल्दी कुछ भी नहीं होता ज़िंदगी में, ठीक है। पेशेंस रखा करो, टाइम लगता है शरीर बनने में। एक बच्चा पैदा होने में भी, एक बच्चे का शरीर बनने में भी नौ महीने लगते हैं। तो मसल बिल्ड भी उसी तरह से होता है। Muscles के Tissues का जो साइज़ है उनका साइज़ इंक्रीज होता है, उसको hypertrophy बोलते हैं। एक होता है हाइपरथलेसिस, उसमें नंबर ऑफ Tissues बढ़ते हैं, जो जब बच्चा पैदा होता है तो तब तक वो बढ़ते हैं, हाइपरथलेसिस होता है, वो अडल्टहुड तक वो ब-, बनता रहता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, hypertrophy से हम अपने Muscles के साइज़ को ग्रो कर सकते हैं। Muscles का जो Tissues है, मसल का जो टिश्यू है उसका साइज़ इंक्रीज कर सकते हैं, जिसकी वजह से हमारा मसल बड़ा दिखता है। हाइपरथलेसिस होती है नंबर ऑफ Tissues बढ़ना, और hypertrophy होती है टिश्यू का साइज इंक्रीज होना। तो जो हम Exercise करते हैं उससे, वो जब Exercise हम कर रहे हैं उससे क्या हो रहा है, उसके आपके Muscles के Tissues ब्रेक डाउन हो रहे हैं, मसल टीयर नहीं हो रहा, Muscles के Tissues ब्रेक डाउन हो रहे हैं। और फिर जब आप अपनी Diet में Nutrition लोगे, प्रोटीन लोगे, तो वो रिकवर होगा और फिर उस टिश्यू का साइज इंक्रीज होगा, फिर आपका मसल बड़ा दिखता है। आगे बहुत सिंपल सी चीज़ है ये सब अपनी Nutrition की बात होगी। Exercise पे आते हैं। Exercise आपको इस तरह से करनी है, अगर आप बिगिनर हो तो मॉडरेट वेट उठाना है, हैवी नहीं उठाना ज़्यादा। स्टार्टिंग में जब आप बिगिनर होते हो तो आपको अपनी फॉर्म पे, आपको अपनी, अपने पोस्चर पे ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है, ना कि वेट पर। तो स्टार्टिंग में आपको हाई रेपिटेशंस और मोर नंबर ऑफ सेट्स पे ज़्यादा ध्यान देना है। मान लो चार पाँच सेट करो, पंद्रह से बीस रेपिटेशंस करो नॉर्मल वेट पर। उससे क्या होगा, आपके Muscles की जो मेमोरी है वो शार्प होगी, वो बनेगी। एक मूवमेंट की जो मूवमेंट करने की एबिलिटी होती है Muscles की, वो बनेगी। जब बच्चा पैदा होता है तो वो भी सीख, सीखता है चलना, गिरता पड़ता सीखता है, पैदा होते ही चलने नहीं सीख जाता। उसके Muscles को, उसके जॉइंट्स को उस चीज़ की आदत डालनी पड़ती है, तब जाके वो सीखता है, ठीक है। तो सेम यहाँ पे वो चीज़ अप्लाई होती है।
आपको एक चीज़ को टाइम देना पड़ता है, आपको अपने Muscles को टाइम देना पड़ेगा, तब वो ग्रो करेंगे, ठीक है। और एक सबसे बड़ा पॉइंट ये है, अगर ये बात समझ में आ गई हो तो दूसरा पॉइंट मैं ये कह रहा हूँ कि Exercise करते रहते हैं तब तो Muscles का साइज़ मेंटेन रहता है, Diet लेते रहते हैं तो Muscles का साइज़ मेंटेन रहता है। Exercise छोड़ देते हैं तो Muscles का साइज़ इंक्रीज होने की जगह डिक्रीज हो जाता है, मसल साइज़ कम हो जाता है और फैट बढ़ जाता है बॉडी में। वो इसीलिए होता है, आप अपने शरीर का जो अंग यूज़ नहीं करोगे वो ख़त्म हो जाएगा, वो आपके शरीर पे उतना ही रहेगा जितना कि आपको सर्वाइव करने की ज़रूरत है। हमारा शरीर बहुत ज़्यादा तेज़ है, बहुत ख़तरनाक चीज़ दी है शरीर ने, जो है ना हमारा, बहुत बढ़िया चीज़ है, इसको कोई समझ नहीं सकता, डॉक्टर भी आज तक इसने समझ ना पाए, ठीक है। तो इसको जो हमारा शरीर है ना, इसने पता है कि इसको सर्वाइव करने के लिए क्या करना है। जो हमारे सेल्स है ना, वो सिर्फ इसी एक बात में रुचि रखते हैं कि हमको सर्वाइव कैसे करना है, ठीक है। तो वही बात है, जब आप Exercise छोड़ देते हो तो आपके शरीर पे सिर्फ उतना ही मसल मास रहता है जितना आपके शरीर को सर्वाइव करने की ज़रूरत है। इसीलिए वो Exercise बंद करने से और Diet ना लेने से मसल लॉस हो जाता है, ये कारण होता है मसल लॉस का। तो देखो, बहुत क्लियरली, बहुत सिंपल तरह से समझाने की कोशिश करिए। अगर आपको समझ में आ गया हो तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना, कुछ ना समझ में आया तो कमेंट डाउन कर देना, मैं समझाऊंगा। और, और कोई टॉपिक है जो कवर करना है वो कमेंट डाउन कर देना, मैं वो भी कर दूंगा, ठीक है। ध्यान रखो अपना।